बताइए कि आपकी शादी से आपके घर वाले खुश हैं या नहीं?
खुश अगर आते तो हम लोग भाग कर शादी करते हैं।
बहुत बड़ा मुद्दा है, देखिए अगर खुश होते तो भागकर शादी नहीं करनी पड़ती।
तो इन इनके सिर्फ पापा आए थे, हमारे घर का कोई नहीं आया था, गुस्सा की वजह से।
अच्छा, गुस्से की वजह से कोई नहीं आए थे।
हाँ हाँ।
अच्छा, अ, पापा ने क्या कहा आपके आ- आने के बाद?
कोर्ट में शादी।
पुलिस पुलिस बुलाई पापा को भी मुझे भी सामने तो पुलिस हमसे पूछी कि आप क्या चाहते हो? तो हम बोले शादी करना चाहते हैं। तो फिर
जिन जिनके माता पिता के जो लड़के लड़कियां हैं जो कॉलेज इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, अ, बहुत जगह उन्होंने रोक लगा दिया है।
कि आप कहना चाह रहे हैं कि कॉलेज स्कूल में लोग जा रहे हैं तो वहाँ पर मतलब हम दोनों का वीडियोज़ देख कर मतलब लोग इन्फ्लुएंस हो रहे हैं कि मतलब इस तरह का मतलब हाँ इस तरह का लोग कदम उठाएंगे।
जी, परिवार वाले। जी।
अब एक बात बताइए, हम लोग जब शादी नहीं किए थे, क्या उससे पहले लोग शादी नहीं करते थे, प्यार लोग नहीं करते थे?
देख, और इनको ही लेकर इतनी विवाद, इनको ही लेकर इतना विरोध क्यों होता है, ये बहुत बड़ा मुद्दा है। तो हम उनके माता पिता से अनुरोध करेंगे और हाथ जोड़ के अनुरोध करेंगे उनसे कि कम से कम इन्होंने वो जो गलतियां कर ली हैं उस पर, अ, विचार करें और इन्हें बहुत जल्द से जल्द अपने घर बुलाएं। जय हिंद साथियों, मैं आनंद फिर से स्वागत करता हूं आपका naveen bharat पर। और अभी मैं उत्तर प्रदेश के वाराणसी सिटी में हूं और वाराणसी सिटी के क्रम में मैं डीएलडब्ल्यू, अ, जो रेलवे इंजन कारखाना है उसके अंदर मौजूद हूं और उसके अंदर मैं सूर्य सरोवर जो तालाब है वहां पर मौजूद हूं। मेरे सामने आप जो, अ, चेहरा देख रहे हैं, मुझे लगता है कि अब इनको किसी पहचान की मोहताज नहीं है अभी, क्योंकि अभी सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से viral हो रहे हैं ये लोग। और नाम भी मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, इनका नाम पीयूष जी है और इनका नाम स्वाति जी है। अब इनकी क्या प्रेम कहानी है, इनकी प्रेम कहानी के बारे में आज हम जानेंगे और इनकी समस्याओं को हम जानेंगे और जिस प्रकार से ये आज viral हो रहे हैं और आगे आने वाले लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे और ये जो चीज़ इन्होंने किया है, अ, प्यार करके और उससे क्या इन्होंने गलत किया है, क्या इन्होंने सही किया है, सब कुछ आज हम आपको दिखाएंगे। तो बने रहिए वीडियो में। सबसे पहले हम उनका परिचय कराते हैं। सबसे पहले स्वागत है पीयूष जी आपका।
Thank you.
अपना हमें दर्शकों को पहले परिचय दे दीजिएगा।
मेरा नाम पीयूष कुमार पटेल है। मैं
आपका नाम बता दीजिएगा।
स्वाति कुमारी।
देखिए हमारे साथ जो दोनों व्यक्ति जुड़े हैं, अ, मैंने इनका परिचय करा दिया, लेकिन इनको पह-, इनको परिचय कराने के मोहताज नहीं है। सबसे पहले मुझे बताइएगा आप कहाँ के रहने वाले हैं?
ऐसे तो रहने वाले Bihar के rohatas जिला के हैं, sasaram के।
आप?
rohatas.
देखिए rohatas sasaram, जहाँ पे, अ, शेरशाह सूरी का मकबरा है, जो कि अपने आप में अद्भुत है और आकर्षक है। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, ये अभी, अ, वहाँ से यानी कि rohatas ज़िले से आकर वाराणसी में, यानी उत्तर प्रदेश का जो वाराणसी सिटी है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्धि रखती है वाराणसी। और वाराणसी जो है हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उनका संसदीय क्षेत्र है। उस क्षेत्र में ये लोग आके बसे हैं। अब इनकी शादी किस परिस्थिति, परिस्थिति में हुई, माता पिता का सपोर्ट रहा या नहीं रहा, सब कुछ हम जानते हैं। तो सबसे पहले बताइए कि आपकी शादी से आपके घर वाले खुश हैं या नहीं?
खुश अगर आते तो हम लोग भाग कर शादी करते हैं।
बहुत बड़ा मुद्दा है। देखिए अगर खुश होते तो भागकर शादी नहीं करनी पड़ती, और अब जब भागकर शादी किए हैं तो उसकी बहुत लंबी कहानी भी हो सकती है। तो सबसे पहले मुझे आप बताइए कि आपकी शादी कैसे हुई?
शादी यहीं मडवाड़ी थाने में गए सबसे पहले।
अच्छा।
मडवाड़ी थाने में गए तो वहाँ हम लोग को गार्जियन लोग को बोला मम्मी पापा को।
अच्छा, मम्मी पापा को बुलाया गया था।
हाँ हाँ तो, तो इन, इनके सिर्फ पापा आए थे, हमारे घर का कोई नहीं आया था गुस्सा की वजह से।
अच्छा। अच्छा, गुस्से की वजह से कोई नहीं आया थे।
हाँ हाँ और तब वो लोग आए तो मतलब अगले दिन कोर्ट में शादी।
अच्छा। अ, पापा ने क्या कहा आपके आ, आने के बाद?
पुलिस पुलिस बुलाई पापा को भी मुझे भी सामने तो पुलिस हमसे पूछी कि आप क्या चाहते हो? तो हम बोले शादी करना चाहते हैं तो फिर पापा कुछ नहीं बोले।
पापा क्या बोले, मतलब पापा का हाँ था उसमें हामी थी कि नहीं शादी में आपके?
वो साइन पापा ही फिर किए।
अच्छा, साइन पापा ने ही किया है। अच्छा, और आपके यहाँ से कोई नहीं आया तो फिर तो साइन आपने ही किया?
कोई नहीं आया। हाँ, जहाँ साइन करना था लड़का के तौर पर हम वहाँ थे।
देखिए, मैं एक बात पहले आपको बता दूं, ये आ, मेरी सोच है, मैं प्यार को गलत नहीं मानता हूं। मैं कतई नहीं कहता हूं कि प्यार करना गलत है। प्यार एक एक अन, ऐसा अनोखा बंधन है और जिस बंधन में वो बंध जाते हैं वो जन्मों जन्मों तक चला जाता है वो प्यार, अगर प्यार सच्चा हो तो। दूसरी बात मैं आपको एक बता दूं कि बहुत से लोग हैं जो कि प्यार का विरोध करते हैं और प्यार का विरोध तो नहीं करना चाहिए, लेकिन इसमें मैं इनसे एक सवाल पूछना चाहूँगा और जी जो कि इतनी तेज़ से लोग वायरल हो रहे हैं, उसमें बहुत सारे विवाद उठ रहे हैं कि और लोगों के जो माता पिता के जो बच्चे हैं वो डर रहे हैं कि हमारे बच्चे कहीं ऐसी ऐसा काम ना कर सकें, हमारी बदनामी ना हो, सब कुछ की वजह से ये लोग बहुत आजकल के माता पिता जो हैं बहुत ज़्यादा परेशान हो रहे हैं। और जिन जिनके माता पिता के जो लड़के लड़कियां हैं जो कॉलेज इंस्टीट्यूट में पढ़ते हैं, बहुत जगह उन्होंने रोक लगा दिया है। तो इसके बारे में क्या कहेंगे आपकी, मतलब आपको नहीं लगता है कि आपकी वजह से ऐसा हो रहा है?
क्या हमारे आप कहना चाह रहे हैं कि कॉलेज स्कूल में लोग जा रहे हैं तो वहाँ पर मतलब हम दोनों का वीडियोज़ देख कर मतलब लोग इन्फ्लुएंस हो रहे हैं कि मतलब इस तरह का मतलब हाँ इस तरह का लोग कदम उठाएंगे।
मतलब जी, परिवार वाले। जी।
अब एक बात बताइए, हम लोग जब शादी नहीं किए थे, क्या उससे पहले लोग शादी नहीं करते थे, प्यार लोग नहीं करते थे?
देखिए, बात यही यही बहुत बड़ी बात है कि ये मुद्दा लोग नहीं देखते हैं कि कहाँ पर क्या हो रहा है। जो लोग वायरल होने लगते हैं उनके ऊपर सवाल क्यों उठता है। अभी मैं आपको बता दूं कि रोज़ एक नए किस्से आते हैं कि, कि चार चार लड़कों की माँ थी, दो लड़कों की माँ थी, तीन लड़कों की माँ थी, किसी लड़के से शादी कर ली। अच्छा, ये सवाल इसी पर क्यों होता है कि लड़की ने भागकर शादी कर ली? ये सवाल इस पर क्यों नहीं होता है कि बहुत सारे जो आजकल के युग के जो लड़के हैं, आजकल के जो युवा हैं, वो भी शादी करने के बाद अपनी पत्नी को छोड़कर दूसरी शादी करते हैं? इस पर सवाल क्यों नहीं होता है? और इन दोनों जो कपल हैं, इन दोनों लोग के ऊपर ही सवाल क्यों होता है? और इनको ही लेकर इतनी विवाद, इनको ही लेकर इतना विरोध क्यों होता है? ये बहुत बड़ा मुद्दा है। और जितने भी पत्रकार इनका विरोध करते, मैं यहाँ पर स्पेशली इनका विरोध करने नहीं आया हूँ, मैं आया हूँ स्पेशली सच्चाई बताने के लिए कि वास्तव में सच्चाई क्या है। अगर विरोध करना है तो सबका विरोध किया जाए, अगर विरोध नहीं करना है तो किसी का ना करें। और इस प्रकार से मैं आपको बता दूं, जिस प्रकार से ये लोग यहाँ बनारस में आकर रह रहे हैं, सबसे पहले इनको कितनी तकलीफें होती हैं इस, इसका अंदाज़ा हम और नहीं लगा सकते आप। तो हम जानते हैं कि ये हम मानते हैं कि गलती इनकी है और उस गलती के आज ये सज़ा भुगत रहे होंगे।
उसकी सज़ा कैसे भुगत रहे हैं ये बताने की आपको ज़रूरत नहीं है कि जब आप अपने देश से, अपने घर से, अपने गांव से जब बाहर निकल जाते हैं, किसी दूसरे सिटी में जाकर बसते हैं, तो कितनी समस्याएं होती हैं ये वही समझ सकता है जो अपनी सिटी से बाहर रहता हो। तो इसके बारे में क्या कहेंगे, आपको कितनी तकलीफ़ें होती होंगी यहाँ पर रहने में, और माता पिता की याद आती होगी या नहीं आती होगी?
मम्मी पापा मम्मी पापा की याद नहीं आएगी।
देखिए, ऐसा ऐसी कोई संतान नहीं है या फिर ऐसे कोई माँ बाप नहीं है जो कि अपने बच्चों को नहीं याद करे, या फिर ऐसे कोई बच्चे नहीं होंगे जो अपने माँ बाप को नहीं याद करें। और मैं आपको बता दूं कि ये लोग यहाँ पर बनारस में रह रहे हैं और डीएलडब्ल्यू के पास में सूर्य सूर्य सरोवर जो एक तालाब है उसके पास रह रहे हैं यहाँ। लेकिन मैं इस चीज़ का ज़रूर विरोध करता हूँ, जो आ, मेरी सोच है, मेरे सोच के अनुसार अगर शादी करनी है तो माता पिता की मर्जी से होनी चाहिए। अगर माता पिता उसमें सहमति है तो शादी करें, नहीं तो नहीं करें। और इन्होंने गलत कहाँ तक किया, कहाँ तक सही किया, इसका मैं विरोध नहीं करता हूँ, ना मैं इस पर कोई सवाल करूँगा। दूसरी बात मैं एक इस, इस पर कहना चाहूँगा कि जिस प्रकार से इन लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है, जिस प्रकार से इन लोगों के ऊपर सवाल उठ रहे हैं, इस प्रकार के सवाल हर एक व्यक्ति पर उठने चाहिए जो ये काम कर रहे हैं। किसी एक व्यक्ति को लेकर हम नहीं चल सकते। दूसरी बात मैं बता दूँ कि ये इनका जो शादी हुआ है वो कानून के तौर से हुआ है और ये इनका जो है कि मौलिक अधिकार है और मौलिक अधिकार को छीनने वाले न हम न आप होते हैं। और जो रही बात कि जो लोगों पर इफेक्ट पड़ रहा है, जो और जो बच्चे हैं उन पर इफेक्ट पड़ रहा है, तो देखिए इसमें न ये कुछ कर सकते हैं, न हम कुछ कर सकते हैं, न आप कुछ कर सकते हैं। क्योंकि एक बात है, बहुत बड़ी बात है, मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मुझे कहना पड़ रहा है कि माता पिता की भी कुछ इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए कि कम से कम उन्होंने, उनके बच्चों ने एक दूसरे को पसंद किया, अपने लाइफ पार्टनर बनाने की मांग की है और वो करना चाहते हैं, तो उन्हें परमिशन दे देनी चाहिए। क्योंकि कुछ प्रॉब्लम इन्हें भी हो रही है, प्रॉब्लम उन्हें भी हो रही है, और जब दोनों लोग को प्रॉब्लम होती है तो बहुत सारी समस्याएं होती हैं। तो स्वाति जी, हमें अपने बारे में बताइएगा कि पढ़ाई आपकी कहाँ से हुई थी?
बी ए पार्ट टू में है।
बीए कंप्लीट है आपका?
नहीं नहीं, पढ़ाई चल रहा है।
बीए की पढ़ाई चली है। और आपका?
हाँ, हम तो पिछले साल बीएससी कर लिया हूँ।
बीएससी कंप्लीट हो गया। आगे क्या करने का प्लान है?
आगे तो अभी फ़िलहाल मैं यूट्यूब चैनल ब्लॉग से ही चला रहे हैं।
अच्छा, अपने चैनल का हमें नाम बता दीजिएगा थोड़ा तो।
हाँ, मेरा नाम चैनल का नाम Vlogchi है, V L O G C H I.
V L O G C H I ब्लॉजी Vlogchi channel इनका है। और स्वाति जी, आपका भी कोई चैनल है क्या?
Swati blog.
देखिए, Swati blog और Vlogchi चैनल नाम से इन दोनों लोग का यूट्यूब चैनल चलता है और इनके जो है चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, अगर आप चाहें तो जाकर इनके चैनल पर विजिट कर सकते हैं। और ये हम इनको गलत नहीं कह रहे हैं, ये हमारे और आपके बीच के ही हैं और ऐसा बहुत लोग करते हैं। लेकिन क्या है कि जो लोग हाईलाइट हो जाते हैं उनका विरोध करते हैं, और किसका विरोध किसने नहीं किया। आज जितने बड़े बड़े क्रिएटर हुए हैं क्या उनका विरोध नहीं हुआ है? विरोध हर सबका होता है, लेकिन बस मैटर ये करता है कि कंटेंट वो कैसा है और उनका काम क्या है। अगर विरोध करना है तो सबका करना चाहिए, है कि नहीं है?
हाँ, और हम लोग इंटर हर इंटरव्यू में चाहे अपने ब्लॉग्स के द्वारा लोगों को ये कभी नहीं बताए हैं कि आप भाग कर शादी कीजिए।
जी।
भागकर शादी करने का परिणाम देख रहे हैं कि तबीयत खराब गल, गलत किया हूँ गलत किया हूँ।
कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपको लगता है ना कि गलती हुई है आपसे, है कि नहीं स्वाति जी?
सही बात।
गलती गलती का एहसास हो रहा होगा कि नहीं अभी?
हम्म, हम्म,
भागने का एहसास तो है।
तो आपको आपको भागने का एहसास है ना, तो आपको नहीं लगता कि आपको घर जाना, जाना चाहिए?
हम्म। अगर मम्मी पापा मान जाते हैं ना तो हम लोग का अफसोस थोड़ा सा भी नहीं होता शादी का लेकर।
आपको क्या लगता है मम्मी पापा मानेंगे?
मुझे भी
मुझे तो नहीं लगता है जिस तरह से मतलब मैं सोचा था उम्मीद किया था यही कि मतलब कि एक दो महीने में लोग मान जाएंगे लेकिन वैसा नहीं हुआ।
अच्छा, आप लोग की शादी को कितने साल हो गए?
साल नहीं मतलब पच्चीस सितंबर को हुआ था।
कितने महीने हो गए? पच्चीस सितंबर, यानी कि लगभग दो महीने हो, मान डेढ़ महीने मान सकते हैं हो गया है।
हाँ। हाँ हाँ डेढ़ महीने मान लीजिए।
देखिए डेढ़ महीने इनकी शादी को अब तक हुआ है। और आप लोग किराए पर रहते होंगे यहाँ पे रूम लेकर, तो क्या भविष्य में क्या करने का प्लान है, कुछ सोचा है?
हाँ किराए पर। भविष्य में अभी तो फिलहाल में चैनल चल रहा है अभी मतलब हम काम के भी तलाश में हैं।
अच्छा अच्छा, काम के तलाश में जी।
हम्म, काम पकड़ भी लेंगे हाँ।
और स्वाति जी आप?
ये जॉब करेंगे, हम यूट्यूब चैनल चलाएंगे।
अच्छा, आप यूट्यूब चैनल ही चलाएंगे।
हाँ, कि घर भी देख सकते हैं और चैनल पे काम भी कर सकते हैं।
एक बार हमें अपने चैनल का नाम फिर बताइएगा दर्शकों को हमारे।
Swati blogs.
Swati blog, देखिए ट्रेंडिंग में चल रहा है इनका जो है कि ब्लॉगिंग चैनल, और जो है कि ये लोग खुद ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। और हमें बहुत अच्छा लगा कम से कम कि हम बनारस के रहने वाले और बनारस में इनसे मुलाकात हुई। और बनारस एक ऐसा शहर है जो कि बताने की ज़रूरत नहीं है, वो इतना विख्यात है और इतनी यहाँ घाटों की नगरियाँ हैं कि कुछ कहा नहीं जा सकता कि यहाँ पर किस प्रकार से यहाँ पर जो प्रसिद्धि है। और, और तो और यहाँ का जो संसदीय क्षेत्र है वो मोदी जी का है, ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और ये बताइए हमें कि घर जाने का प्लान बना रहे हैं कि नहीं?
घर जाने से के, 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 कैसे प्लान बनाएंगे अभी वो लोग बुलाएंगे तभी ना हम लोग तो सोच रहे हैं।
अरे जैसे माता माता पिता हैं, कितने दिन नाराज़ रहेंगे, एक बार अगर आप बात करने की कोशिश करें तो शायद मान जाएं।
सब ब्लैक लिस्ट में नंबर है।
आपके यहाँ भी? देखिए अगर ये वीडियो उनके मम्मी पापा तक पहुंच पा रही है तो मैं उनसे अनुरोध करूंगा कि देखिए गलती हर एक बच्चे करते हैं, बच्चों का काम है गलती करना और माता पिता का काम है उन्हें माफ़ करना। अगर बच्चे गलती कर रहे हैं और माता पिता उन्हें माफ़ कर देते हैं तो वो माता पिता देखिए एक बहुत अच्छे माता पिता हो जाते हैं। लेकिन जब बच्चे गलती करते हैं और बच्चों को गलती की सज़ा दी जा रही है तो इसमें माता पिता की भी गलती है, क्योंकि कहीं ना कहीं वो भी गलत कर रहे हैं और वो गलत इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देखिए उनके बच्चे परेशान हैं, इसलिए बस वो गलत कर रहे हैं। तो हम उनके माता पिता से अनुरोध करेंगे और हाथ जोड़ के हम अनुरोध करेंगे उनसे कि कम से कम इन्होंने वो जो गलतियाँ कर ली हैं उस पर विचार करें और इन्हें बहुत जल्द से जल्द अपने घर बुलाएँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। जय हिंद।